नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका फीवाफूस में मैं आपका होस्ट लोस राहूल बोच चनल को बड़ाफ़ सब्सक्राइब कर लो अगर आपने मुझे इंस्टेग्राम पे फॉल्व नहीं किया है तो दंदरादन फॉलो भी कर लीजे आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि बिग बॉस के घर के अंदर भले करन कुंद्रा को इतना ज्यादा प्यार ना मिला हूँ से मिला लेकिन कंटेंडर से या फिर सल्मान सहाब से लेकिन हाँ एक टैग जरूर मिली है टॉक्सिक बॉइफ्रेंड का कि अब आप सभी दश्यकों को बताना चाहता हूँ कि उनकी इस टॉक्सिक इमेज पर क्या कहना है विकास गुपता का तो चलिए आपको इस वीडियो म को डिफेंड करते हूए कहते हैं कि the relationship is toxic from the other side as well अगर तुम कहते हो कि Karan Kundra का relationship is toxic है अगर वो boyfriend toxic है तो other side से भी है उन्होंने ये भी कहा कि it is not a one-sided thing and if one person is one person in a relationship is troubling another one and the other one will not keep quiet and would do the same or retaliate so what? ठीक है तो यहां पर उन्होंने साफ कह दिया कि एक हाथ से ताली नहीं बच्ती है दोनु हाथों का ही एक कमाल है और तौनु तरफ से है और दोनु तरफ के ही हम relationship को toxic कह सकते है on the other hand दोस्तो आपको बता दो तो विकास गुपता ने एक और बात बोली कि when जब fans people comment करते है is in a toxic relationship and he is responsible I feel they are right to some extent as it is a toxic relationship but toxic is from the other side also but toxic जो है अदुसी तरफ से भी है इसका मतलब क्या दोस्तो यहां पर वो कहते है कि तेजस्वी जैसे बोलते है शकल देख अपनी और तू करयाता तू कायराता की कायरता की निशानी है तो यह सब क्या है तो दोस्तों आपको क्या है क्याने इस बारे में comment करके जरूर रताएं बाए बाए